प्रेग्नेंसी का नौवां महीना ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, माँ और शिशु दोनों के लिए। मित्रों, अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल और अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लास्ट में जाके सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन दबा के ज़रूर जाइएगा। इस समय आपके शिशु का ग्रोथ बढ़ रहा होता है। शिशु नौवां महीना के शुरुआत से ढाई किलो से अंत तक जाते जाते साढ़े तीन के जी तक हो जाता है। अगर आपकी अच्छी डाइट अगर आप लेती हैं तो इस समय माँ की समस्याएँ कुछ बढ़ जाती हैं, जैसे में एसिडिटी की शिकायत, कमर में दर्द, पेट में दर्द, यानी सब मिला के आप इस समय डिस्कम्फर्टेबल फील करने लगती हैं। जब आपका बेबी हेड डाउन यानी कि आपके पेल्विस में एंटर कर जाता है, तब आपका बेबी पंप यानी कि आपका पेट थोड़ा नीचे की तरफ आ जाता है। इस समय आपको थोड़ा बेटर फील होता है, यानी कि थोड़ा आराम फील होता है, जो चेस्ट का भाग है वो खाली हो जाता है। लेकिन ये आपके नौवें मंथ के शुरुआत में नहीं होता है, ये नौवें मंथ के एक दो हफ्ते निकलने के बाद ही ये आपको थोड़ा रिलीफ देगा। महिला की यूरिन की समस्या इस समय बढ़ जाता है क्योंकि ये आपके सर्विक्स पर दबाव बनाने लगता है, जो आपका बेबी आपके जो हेड डाउन कर लिया है। इस समय आपको फॉल्स labour pain भी आने लगते हैं, लेकिन इस समय आपको फॉल्स labour pain और रियल labour pain में अंतर समझना पड़ेगा, यानी कि आपको दोनों में अंतर जो है वो आपको समझना पड़ेगा। हमारे वीडियो में है, आप जाके देख सकते हैं। इसके बाद जो बेबी का मूवमेंट है होता है, यानी कि बेबी का किक वो अब महिला को कम महसूस होता है, लेकिन पहले जो शिशु है थोड़ा ज़्यादा मूव करता था, लेकिन अब वह बड़ा हो गया है और पानी की जो मात्रा है यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड है वह अब कम हो गई है। तो बच्चा केवल हाथ और पैर ही अप, आपके गर्भ में हिला सकता है, वो पूरा का पूरा टर्न नहीं कर पाता, यानी कि पूरा का पूरा घूम आपके पेट में नहीं पा रहा है। इसलिए आपको दो घंटे में दस बार उसका किक महसूस होगा। इसके अलावा महिला को थकान बढ़ जाता है, यानी कि महिला बिल्कुल थकी थकी मतलब थकी थकी रहने लगती है। अब आइए जानते हैं कि शिशु के अंदर क्या परिवर्तन हो रहा है। इस समय आपका बेबी का ग्रोथ बढ़ जाता है, उसका लंग्स यानी फेफड़ा मैच्योर हो जाता है, उसके मसल्स स्ट्रांग हो जाते हैं, हाथ के पैर के इस समय उसका जो मसल है वो कठोर होने लगता है, यानी कि मजबूत होने लगता है। इस समय आपका बेबी अपनी आँखों को झपकाने लगता है, यानी कि ये हल्का फुल्का खोलने और बंद करने लगता है। आपके बेबी के स्किन के नीचे जो फैट की लेयर है वो इस समय बढ़ने लगती है। बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट बढ़ने लगता है, यानी कि उसका जो दिमाग है, दिमागी विकास है वो इस समय बहुत मतलब तेज़ी से बढ़ता है। जब तक आपका शिशु बाहर नहीं आ जाता तब तक कुछ ना कुछ आपको नौ महीने ग्रोथ होता ही रहता है।
अब आपको ये पता चल गया होगा कि आपके नौ महीने में बेबी का नौवां मंथ में क्या क्या ग्रोथ होता है। अब बात करते हैं कि इस समय आपको क्या क्या डाइट लेना है। तो देखिए मित्रों, इस समय आपको लिक्विड का इंटेक ज़्यादा लेना चाहिए, क्योंकि इस समय जो आपका बेबी है वो बड़ा हो जाता है और उसके आसपास जो पानी की मात्रा है यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड है वो कम हो जाता है। तो इस समय आप अगर लिक्विड ही लेंगी, लिक्विड की मात्रा ज़्यादा लेंगी यानी पानी लेंगी तो जो एमनियोटिक फ्लूइड है वो उसकी कमी आपके अंदर नहीं होगी। तो आपको लेना है नारियल पानी, दूध, छाछ, सूप, हरी सब्जियों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन कीजिए, क्योंकि अगर आप हरी सब्जियों का सेवन करेंगी तो आपका जो गैस और कब्ज की समस्या है वो आपको नहीं होगी। इसके बाद आपको ड्राई फ्रूट में जो ओमेगा फैटी एसिड होता है वो बादाम और अखरोट के अंदर ज़्यादा होता है, तो इसको आपको अच्छी मात्रा में लेना चाहिए क्योंकि ये बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट में ज़्यादा काम करता है। उसके बाद आपको खजूर, किशमिश, अंजीर, इसका भी इस्तेमाल आपको अच्छी मात्रा में करना चाहिए क्योंकि ये आपको आयरन के साथ साथ कब्ज और गैस में भी आपको काफ़ी रिलीफ रिलीफ करता है। आपको प्रोटीन ज़्यादा लेना है और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा को कम कर देना है इस समय आपको, क्योंकि अगर कार्बोहाइड्रेट लेंगी तो आपका बेवजह वज़न ज़्यादा गेन हो जाएगा। अब आपका सब कुछ नॉर्मल है, यानी कि आपके जो डिलीवरी है उसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, डॉक्टर आपको कोई कुछ नहीं कॉम्प्लिकेशन बताया है, सब कुछ नॉर्मल है, तो आपको वॉक और एक्सरसाइज इस समय आपको करना बहुत ज़रूरी है। आप सुबह सुबह जो सुबह सुबह की फ्रेश ताज़ी हवा में चले जाइए, तीस मिनट आपको वॉक करना ज़रूरी है। आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करती रहेंगी तो आपको जब बच्चा आपका बेबी बाहर आने का टाइम आएगा, समय आएगा, तो जब आपको डॉक्टर पुश करने के लिए बोलेंगे उस समय ये एक्सरसाइज आपको बहुत बहुत काम आता है। आप वही एक्सरसाइज कीजिए जिसमें कि आप कंफर्टेबल फील महसूस फील करें, यानी कि आप कंफर्टेबल फील हो वही एक्सरसाइज करिए। आपको हो सके तो आप जो उकड़ू बैठने वाला एक्सरसाइज है ये भी कीजिए, क्योंकि ये पेल्विक जो आपका मसल है उसे मुलायम और बच्चेदानी का यानी सर्विक्स का मुंह खोलने में काफ़ी मददगार होता है। अब बात करते हैं कि कौन सा कंडीशन होता है जो कि आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। अगर आपका रियल labour pain आ रहा है, फॉल्स labour pain नहीं, आपको ये समझना होगा कि रियल labour pain और फॉल्स labour pain में क्या अंतर है। देखिए मित्रों, रियल labour pain आपको हर दस मिनट पे आएगा और वो कभी भी आप अपना पोजीशन बदलें या सोएं या लेटें या कुछ भी करें, वो आपको नहीं बंद होगा। यानी कि आपका रियल labour pain जब शुरू होगा तो वो बंद होने का नाम नहीं लेगा। हर तीस सेकेंड के लिए वो आएगा और हर आधे घंटे, हर दो घंटे, हर दस मिनट के अंतर में वो आएगा ही आएगा, वो कभी शांत नहीं होगा। वो जो उसका जो वो, वो उसका जो कंडीशन है वो आपको हर एक घंटे के बाद बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, वो कम होने का नाम नहीं लेगा। तो और फॉल्स labour pain ये होता है कि अगर वो आपके पेट में दर्द हो रहा है तो आप अगर अपना पोजीशन बदल देंगी, खड़ी है बैठ जाएंगी, सो जाएंगी, इधर से उधर करेंगी, तो वो फॉल्स labour pain आपका चला जाएगा, लेकिन रियल labour pain आपका नहीं जाएगा। तो ये होता है फॉल्स labour pain और रियल labour pain में अंतर। इसके बाद अगर लीकेज स्टार्ट हो गया हो, यानी कि पानी की थैली फट गई हो, तो भी इस समय आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इस समय आपको एक और समस्या होती है, यूरिन का लीकेज भी होने लगता है इस समय आपको। तो आपको यूरिन का लीकेज और पानी की थैली फटने में अंतर समझना होगा। अगर आपको यूरिन का लीकेज होगा तो उसमें यूरिन का स्मेल आएगा, अगर पानी का लीकेज होगा तो वो जो पानी की थैली एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसमें कोई स्मेल नहीं होता है। दूसरा, अगर आपका यूरिन का लीकेज होगा तो आप एक बार जब यूरिन पास करके आएंगी तो आपका जो ब्लेंडर है वो खाली हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद आपको यूरिन लगेगा। अगर पानी का लीकेज है तो वो लगातार आपको गिरता ही चला जाएगा, वो रुकने का नाम नहीं लेगा। इसके बाद अगर आपका ब्लीडिंग डिस्चार्ज बढ़ गया हो, यानी कि आपका जो डिस्चार्ज हो रहा है वो बढ़ गया हो, उसके अंदर थोड़ी खून की मात्रा, ब्लड की मात्रा आ रही हो, इस समय भी आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। अगर आपका शिशु कम मूवमेंट कर रहा हो, यानी कि दो घंटे में दस बार मूवमेंट नहीं कर रहा हो, तो भी आपको डॉक्टर के पास डेफिनेटली जाना चाहिए। देखिए मित्रों, इस समय आपके बेबी का मूवमेंट तो कम हो ही जाएगा, लेकिन अगर कम का मतलब ये नहीं कि वो पूरा मूवमेंट नहीं करेगा, घूमेगा नहीं, लेकिन आपको उसका हाथ पैर, हाथों और पैरों की किक महसूस होगा, तो आप दो घंटे में अगर दस बार किक नहीं महसूस हो रहा है तो आप डॉक्टर के पास डेफिनेटली जा सकती हैं। इसके बाद आपको जो सोने का तरीका है तरीका है नौवें मंथ में लेफ्ट साइड करवट लेकर ही आप सोने की कोशिश कीजिए। इससे आपके बेबी के पास ब्लड सर्कुलेशन जो है और ऑक्सीजन की मात्रा अच्छे से आपके बेबी को मिलता है, जिससे कि आपके बेबी का ग्रोथ बहुत अच्छे से और अच्छे से होता है। तो मित्रों, ये नौ मंथ की पूरी डिटेल में मैंने आपको जानकारी दी है। मैं आशा करती हूँ कि ये आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी ना देखना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अप, आप अपना और अपने बेबी का ख्याल रखें। धन्यवाद। Thank you for watching.